आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर बाबा ने हम सभी को सहज योगी बना दिया है हमारा जीवन ही योगी जीवन बन जाए योगी जीवन रथात जिसमें हमारा चित सभी के लिए आत्मिक प्रेम से भरभूर हो जिसमें हमारे मन में सभी के लिए समान रूप से सुब भावनाए हो चाहे कोई कैसा भी हो हम से सुब भावनाओं का दान सब को मिलता रहे सहज योगी जीवन माना हम विश्व कल्यान कारी स्थिती में सदा इस्थित रहे सदा ये स्मर्ती रहे हमें सब का कल्यान करना है योगी जीवन अर्थात सहज रूप से स्वमानधारी नेचुरल रूप से हम इस फेलिंग में रहे मैं देवकुल की महानात्मा हूँ ये संसार मेरे लिए नहीं बना है योगी माना जो इस संसार से उपराम हो जिसने चार और के किनारे छोड़ दिये हो जो अनासक्त रहते हो जो सदा वेराग व्रत्ती में हो जिने सदा घर जाने की स्मर्ती रहती हो ये योगी जीवन जो बहुत सरल जीवन है योगी जीवन अर्थात मन कहीं भी डिस्टर्ब नहीं मान इच्छाओं के पीछे नहीं भाग रहा है तो योगी जीवन अर्थात इस संसार में रहते हुए भी कमल समान न्यारे और प्यारे बन कर रहे हैं ऐसा योगी जीवन हम सभी को बना लेना है और इसके लिए ये इसमर्ती बार बार रखनी होगी के हमारा ये पांच जार साल का खेल ये लंबी यात्रा अपोर्ण हुई सब कुछ छोड़ कर मुझे अपने घर वापिस चलना है बाबा आ गया है मुझे ले जाने के लिए साथ में हम बहुत सक्तिशाली है हमारे पास संपोर्ण ज्यान है हम माया के वस न हो जाएं माया तो बहुत कमजोर है हम ऐसा संकल्प करें कि माया तो कागज का शेर है और कुछ भी नहीं हमें ये जितनी बड़ी दिखती है उतनी बड़ी ये नहीं है और कभी भी माया आ जाए तो बाबा बाबा को याद कर लें या बाबा का आहवान कर लें या बाबा के स्वरूप्र बुद्धी को इस्थिर कर दें बहुत जल्दी माया परास्त होती हुई नजर आएगी हमें यह स्मर्थी रखनी है कि हमने तो कल्प कल्प इस माया को जीता है माया को जीतना हमारे लिए खेल है जैसे इस अंसार में जो कारिय हमने बार-बार किया हो हजार बार किया हो उस कारिय को करना कितना सहज और नेचुरल प्रतीत होता है ऐसे ही इस माया को हमने अनेक बार पचाड़ा है चाहे काम हो या क्रोध चाहे अंकार हो या लोब चाहे घरना इसा द्वेश हो या टकराव ये सब माया की स्वरूप है इने हमने बार बार जीता है इस रेश्टिस्मर्ती में हम आएंगे तो माया को जीतने की शक्ति इमर्ज हो जाएगी अगर हम ये सोचते हैं कि माया को जीतना तो बड़ा कठिन है माया तो मुझे बार बार हरा देती है तो हम कमजोर हो जाएंगे लेकिन हमें ये याद रखना है मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ माया से अधिक शक्ति साली हूँ और कल्प कल्प का विजयी रतन हूँ तो मास्टर सर्व शक्तिवान की स्मर्थी और विजयी होने की स्मर्थी हमारी विजय की सक्तियों को विजय के संस्कारों को इमर्ज कर देगी और उन माया के विकारों पर जिने जीतना कठिन हो रहा है सहज ही हो जाएगी तो आईए आज इस नसे में रहें माया को जीत प्राप्त कराने के लिए स्वयम परम सद्गुरू ने हमें शक्तियां और वर्दान दी है वो हमारे पीछे है उसने हमें आशिरवात दे दिया है संकल्प दे दिया है बच्चे तुम्हारी माया पर जीतनी सित है तो हम जीत के नशे से माया को जीतेंगे और सारा दिन इस नसे में रहेंगे, मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ, माया जीत हूँ, विजई रतन हूँ, इस माया से अधीक शक्तिशाली हूँ. और साथ साथ स्वयम को शक्तिशाली बनाने के लिए बाबा के साथ कम्बाइन स्वरूप में रहेंगे, मैं नीचे मास्टर सर्व शक्तिवान और सिर के ऊपर है सर्व शक्तिवान सिव बाबा, ऐसे कम्बाइन स्वरूप को देखकर, माया हम तक आने का साहस भी नहीं करेगी. ओम संदी